कुमातां कु असम्मान छिप्धा सरा हिंदुस्तार द्यमके सांचदं का बयान कु नई राजन अई थिक तोफार समालो चुना परे सब्दा फेराईले हेले मागिले निख्यमा बीजेपी कहिला अभ्यास गत्र सनातर विरोधी द्यमके निता सिंथिल कुमार का बिशव बयान कु नई कंग्रेस मुहरे तला इंडिया अलाइस रो सनातन विरोधी आभे मुख्यर पोल खोलीला सनातन को अपमान, गोमाताक को अपमान, हिंदी को अपमान, उत्तर भारतक को अपमान कोटी-कोटी भारतिय सनातनिंक धार्मीक भावनाकु बारंबार चोटो और विवाध हेवाप परे सब्द प्रत्याहार नाटक। जेमके सांसद चिंधिल कुमार प्रतमे हिंदी भासी राज्य गुडिकु गोमुत्र राज्य कही अपमानित कले जिते बड़े विरोध हेला कहीले मुकाहको अगात देनिकी कीची भूल कथा कहीनी अव विरोध जोर धनी बारू कहीले सब्द प्रत्याहर करने उची जेते बड़े चाहीवे अपमान करिवे आउ अड़वारे पडिले सब्द प्रत्याहर कली कही खसी जिवे बीजेपी कहीची उत्यस्यों मनक भावे विबहार कर जाईती बास सब्द पाई ख्यमा ग्रहनी अनुहे आउ DMK निताहे उचंती अभ्यासगत अस्तनातन अपमान करें ना रहूल गांधी ना सोनिया केही ए प्रशंगरे एजाए पद्द टीए भी प्रतिक्रिया देले नाही पुर्बरु तामिल्लाडु मुख्यमंत्रिंक पुव तथा मंत्री उदयनेधी स्टालेन भी स्तनातन धर्मकु करितिले अपमान सेतेबडे मध्य कॉंग्रेस नेतांक मुहरे पडितिला ताला पीजेपी कहिछी उदयनेधींक केत्ररे चू प्रहिवाजगू तीनी राजरे कॉंग्रेस कू आउट करिदिले जनत्ता एवे सेंथिल कुमार कस्तनातन बिरोधी वयान कुनेई निरबत्ता च्वपीस निर्बाचन्रे कॉंग्रेस कुपडिवा महंगा The party which is very close to the Indy Alliance formed by the Congress was responsible mainly by the speech of Mr. Udayaniti Stalin who said that Sanadhan Dharma should be decimated. The people have shown the door, exit door for Congress in these three states. Now, for the Parliament elections, the DMK has started its own journey to remove Congress from India. That is what they are doing. The Indy Alliance is to be decimated by the DMK itself. केबड़ कॉंग्रेस नुहें, इंडी आलाइंस न सबू दल सेंथिल कुमार का बयान नैचुप जाकी धरापकाई देचि यही मेंटर Sanatan बिरोधी वो बिभाजन कारी आभिमुच्छ गोमाताओ सनातन को बारामबार अपमान को बरदास्त करिबेत देसरा कोटी-कोटी सनातनी विरो रिपोर्ट अर्गस नुच जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल ले गिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेबा कुछ जो मैं भी बोलों तो नहीं